डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 11 मई 2022 बुधवार यानी कि वेडनेसडे के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिष विश्लेषण होता है। आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। दैनिक राशिफल चंद्र राशि पर आधारित होता है। यदि चंद्र राशि से देखेंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट देंगे और हर राशि के साथ एक उपाय भी बताया जाता है। राशिफल पर हम अवश्य चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार दिन के पंचांग पर भी नज़र डाल लेते हैं। 11 मई 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी दशमी, नक्षत्र रहेगा पूर्व फाल्गुनी, योग रहेगा व्याघट, करण रहेगा तैतल और वार रहेगा बुधवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता 5:34 AM पे उदय होंगे, अस्त होंगे 7:03 PM पर। चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा पूर्व फाल्गुनी और सूर्य देवता मेष राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा भरणी। शाम के समय वो कृतिका में प्रवेश कर जाएंगे। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करेंगे। ब्रह्म मुहूर्त 4:10 AM से 4:52 AM, Abhijit मुहूर्त वेडनेसडे को नहीं होता और अमृतकाल 12:51 PM से twelve, two thirty P M तक। कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात करते हैं। राहु काल 12:18 PM से 2 PM और गुलिक काल 10:37 AM से 12:18 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आज आपको घर से निकलना है तो भैरव चालीसा का एक बार पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि के जातकों से एक चीज़ कहूँगा, आपको थोड़ा सा सावधान करूँगा कि आपके आसपास कुछ लोग हैं जो आपसे बहुत ही ज़्यादा जलन की भावना रखते हैं, जलसी की भावना रखते हैं और वो आपका बुरा चाहते हैं, चाह रहे हैं, चाहेंगे। इन लोगों को पहचानिए और इनसे या तो बच के रहिए या दूर होने की कोशिश कीजिए। फाइनेंशियली आज कुछ आपके साथ अच्छा हो सकता है, कुछ ना कुछ बेटर न्यूज़ फाइनेंशियली आपको प्राप्त हो सकती है। साहस रहेगा, कॉन्फिडेंस रहेगा, लेकिन इन सब के साथ साथ ही कभी-कभी दिन में अपने ऊपर ही डाउट करने लग जाएंगे। आज कुछ पॉजिटिव चेंज ज़रूर आएंगे आपके लाइफ में, भाग्य का साथ आपको अवश्य मिलने वाला है।
लेकिन चीज़ों को ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश मत कीजिएगा। जैसे चीज़ें चल रही हैं उनको उसी फ्लो के साथ आगे बढ़ने देंगे तो अच्छा रहेगा। बुद्धिमत्ता का अच्छा प्रयोग कर पाएंगे। ओवरऑल दिन अच्छा है, लेकिन जैसा मैंने शुरू में ही कहा था, कुछ लोग जो आपसे जलन की भावना रख कर बैठे हैं उनसे बच के रहिए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं और थोड़ा सा मुश्किल दिन रहेगा क्योंकि आ, कुछ ऐसे चेंजेस आएंगे, कुछ ऐसी परिस्थितियां बनेंगी जिनको आप शायद हैंडल नहीं कर पाएंगे। बिजनेस के हिसाब से यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा, पैसा आज ज़रूर आएगा, अच्छा दिन है। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आपसे मैं यही कहूँगा कि इच्छाएं आपकी पूरी नहीं हो रही, ऐसा दिख रहा है, किसी भी तरह की इच्छा हो वो, और वही चीज़ है जो आप दोनों के बीच में फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न कर रही है। तो इस चीज़ को लेकर यदि थोड़ी बातचीत करेंगे अपने पार्टनर से तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि छोटी-छोटी चीज़ों पर इतना उलझ रहे हैं कि ढंग से बात ही नहीं कर पा रहे, और ये आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन ही होता है। तो यदि ऐसा हो रहा है, थोड़ा ऑब्जर्व कीजिए कि आप छोटी-छोटी चीज़ों पर रिएक्ट कर रहे हैं, कि आप छोटी-छोटी चीज़ों पर गुस्सा कर रहे हैं। यदि ऐसा हो रहा है तो इस चीज़ पर आज कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, कुछ काम जो उनके अटक रहे थे पूरे हो सकते हैं। सर आ, सेहत के हिसाब से आपको सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करूं तो दसवां स्थान अत्यंत बली है। अपने पूरे लाइफ में आज के दिन उनकी जिससे भी कभी बात करते हैं किसी से, तो आप ईगो मत दिखाइएगा, अहम मत दिखाइएगा, वरना थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी को दुर्वा अर्पण करनी है और गणेश चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ आज का दिन आपके लिए यात्रा लेकर आ सकता है, यानी कि आपको अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है, वो पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो, उसके कारण छोटी छोटी चिंताएं आज आपको बहुत घेरने वाली हैं। शायद फाइनेंशियली कुछ प्रॉब्लम चल रही है, कुछ फाइनेंस रिलेटेड या पर्सनल लाइफ से रिलेटेड आज चिंताएं आपको घेरेंगी। लगता है पर्सनल लाइफ में भी रिसेंटली कुछ नकारात्मक हुआ है और वो भी आपको थोड़ा लो फील कराएगा। अपने आप को इवेल्युएट करने का दिन है, देखिए कि कहाँ पे जा रहे हैं, कहाँ तक पहुँचना था, कहाँ पे आके रुक गए हैं। ये चीज़ सोचेंगे तो अच्छा रहेगा। लगता है कि अपनी पुरानी गलतियों से कोई आ, सीख नहीं ले पाते और रिसेंटली ये चीज़ ज़्यादा हो रही है। घर में किसी की तबीयत ख़राब हो सकती है आज, खर्चे भी थोड़े आपके ज़्यादा हो सकते हैं। थोड़ा सा नेगेटिव दिन आज का टॉरस के लिए जाता हुआ दिख रहा है और इसके ऊपर से आज सेंसिटिव भी बहुत रहेंगे, इमोशनल भी बहुत रहेंगे, तो थोड़ा दिन आज का आपके लिए नकारात्मक ही है। एक तो इमोशंस पर कंट्रोल करना है, खर्चों पर कंट्रोल करना है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा रहेगा, कार्यक्षेत्र में कॉन्फिडेंट फील करेंगे और अपने हर काम में अथॉरिटी रखेंगे, अच्छा दिन रहेगा। बिजनेस की बात करूं तो यहाँ पे भी सब कुछ अच्छा ही दिख रहा है। भले ही पर्सनल लाइफ में कैसा भी आपके लिए दिन जाए, उसको आप अपने बिजनेस लाइफ पर या प्रोफेशनल लाइफ पर इम्पैक्ट नहीं डालने देंगे। अच्छा दिन है। लव लाइफ पे चलते हैं। ये आज का दिन ठीक रहेगा आपके लिए। इमोशनल तो आप रहेंगे और लेकिन अच्छा क्या है कि आपके जो पार्टनर है वो आपके इमोशंस को समझ पाएंगे और उसके साथ अपनी कंपैटिबिलिटी बनाने की कोशिश करेंगे। तो आज का दिन लव लाइफ के लिए अच्छा है। वैवाहिक जीवन भी आज का ठीक ही दिख रहा है। यदि आपके वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम चल रही थी तो आज वो चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। थोड़ा सा भी आप प्रयत्न करेंगे तो भाग्य साथ देगा उन चीज़ों को ठीक करने के लिए। स्टूडेंट्स बहुत ही कंफ्यूज रहेंगे आज। कई चीज़ों को लेकर दुविधा मन में चलती रहेगी और वो आपको कंफ्यूज करेगी। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी और कफ रिलेटेड इश्यूज तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका आज भाग्य स्थान अत्यंत बली है। भाग्य स्थान तो बली है, लेकिन इतना कुछ दिन अच्छा आपका नहीं जाएगा। मैं यही कहूँगा कि सुबह सुबह ही यदि थोड़ा अपने इष्ट में ध्यान लगा देंगे तो शायद फिर भी दिन आपका अच्छा चला जाए। उपाय यह है कि आपको गणेश जी को लड्डुओं का भोग लगाना है और ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका तीन, शुभ कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 65%। आप चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आज का दिन अच्छा है। आज अचीवमेंट का दिन रहेगा, लाभ प्राप्ति, इच्छा पूर्ति का दिन रहेगा। नवामसा में बहुत अच्छे योग बन रहे हैं इन सब चीज़ों के, तो दिन अच्छा है। कुछ अचानक से कुछ बहुत पॉजिटिव आज आपके साथ हो सकता है। इवन पर्सनल लाइफ में भी, लव लाइफ पे हम आएंगे, लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि यदि आप नया रिलेशनशिप चाह रहे थे तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा है। और इसके साथ ही साथ आप किसी की मदद करने के लिए भी बहुत इच्छुक रहेंगे आज, और यदि आपकी क्षमता है तो आज किसी की मदद ज़रूर कीजिएगा, उसका फल आपको अवश्य मिलेगा। जो मेहनत कर रहे थे उसके आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं और आज ही लग रहा है कि उसके संबंध में कुछ आपको मिलेगा। बस एक चीज़ कहूँगा कि कभी-कभी बहुत मेंटली इनस्टेबल हो जाते हैं और ये चीज़ आपके जितने भी अच्छी चीज़ें हैं, जितने भी अच्छे कर्म हैं, उन पर एक पर्दा डाल देती है। थोड़ी अपनी मेंटल स्टेबिलिटी बनाने की कोशिश करेंगे तो आज का दिन आपके लिए और अच्छा जाएगा। एक बैलेंस जो आप ढूंढ रहे थे पिछले तीन चार दिनों से अपनी लाइफ में, वो बैलेंस आज आता हुआ दिख रहा है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है। यदि कोई प्रोजेक्ट मिला हुआ था तो आज पूरा हो सकता है या फिर आगे की तरफ बढ़ सकता है। अच्छा दिन रहेगा करियर में। बिजनेस की बात करूँ तो यहाँ थोड़ा बच के रहिएगा, अपने भोलेपन का किसी को फ़ायदा मत उठाने दीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि कोई विश्वास का व्यक्ति आपके साथ छल कर रहा है, करते आ रहा है, करता जाएगा, लेकिन शायद आप उसको समझ नहीं पा रहे। थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ऐसा लग रहा है कि दिन तो ठीक है, लेकिन पैसों को लेकर, मनी मैनेजमेंट को लेकर बहुत कहा सुनी हो रही है।
जब व्यक्ति लॉन्ग टर्म रिलेशन में आ जाता है, आजकल लिव इन रिलेशन भी कोई अनकॉमन चीज़ नहीं है, तो उसमें क्या होता है कि जब रिलेशनशिप स्टार्ट होता है तो इतनी पैसों पर चर्चा नहीं होती, लेकिन आगे चलकर पैसों पर चर्चा होती है और ऐसा आपके बीच में भी लग रहा है। यदि ऐसा हो रहा है तो उस डिस्कशन को एक पॉजिटिवली हैंडल करें, तभी चीज़ें ठीक रहेंगी। वैवाहिक जीवन की बात करूँ तो थोड़ा एक्सप्रेसिव बनिए, अपने मन की बात कहना स्टार्ट कीजिए। ऐसा लग रहा है कि अपनी मन की बातें नहीं कह पाते, इसलिए प्रॉब्लम होती है। स्टूडेंट्स को आज हेल्प मिल सकती है यदि उनको किसी भी संदर्भ में हेल्प चाहिए थी, यदि फैमिली से पैसों की हेल्प चाहिए थी या किसी सपोर्ट की हेल्प चाहिए थी या ओवरऑल किसी की गाइडेंस चाहिए थी, ये सारी चीज़ें आज आपको प्राप्त हो सकती हैं। थोड़ा प्रयत्न कीजिएगा। सेहत की बात करूँ तो हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से अष्टम स्थान अत्यंत बली है, क्योंकि बहुत अच्छे प्राप्ति, इच्छा पूर्ति, धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं, तो आज अचानक से कहीं पैसों के संदर्भ में अच्छे आपको समाचार प्राप्त हो सकते हैं। उपाय यह है, गणेश जी को लड्डुओं का भोग लगाकर गणेश जी की एक बार आरती कीजिए। शुभ अंक है आपका दो, शुभ कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है 75%। आप चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज कुछ चेंज आएगा परिस्थितियों में, आज पूरा दिन ही थोड़ा चेंज दिखा रहा है। चीज़ें थोड़ी, मैं नेगेटिव नहीं कह रहा, लेकिन अलग होंगी, थोड़ी परिस्थितियों में बदलाव ज़रूर आएगा और अच्छा ही होगा। हो सकता है पैसों के संदर्भ में भी, मनी वाइज भी कुछ आपके लिए आज अच्छा हो जाए। किसी तीसरे व्यक्ति को दो लोगों की बात में इंक्लूड मत कीजिएगा। मतलब कि आपको किसी ने बोला कि भाई ये व्यक्ति आपके बारे में ऐसा कहता है या ये ऐसा करता है, तो उस व्यक्ति के ऊपर भरोसा एकदम मत उठा लीजिएगा। किसी और किसी थर्ड पर्सन के या किसी ऐसे व्यक्ति की बात सुनकर जो शायद आप दोनों के बीच में आग लगाना चाहता है। ऐसे कई व्यक्ति होते हैं। ये सिर्फ रिलेशनशिप में या मैरिड लाइफ में ही नहीं कह रहा, दोस्ती में भी कह रहा हूँ, सोशल लाइफ में भी कह रहा हूँ। तो यदि आपके कोई कान भर रहा है किसी के लिए तो उस चीज़ को बहुत सीरियसली मत लीजिए अनटिल अनलेस आपको इस चीज़ में क्लैरिटी प्राप्त ना हो जाए। थोड़ा अपने इमोशंस पर कंट्रोल कीजिए। इमोशंस के बहाव में आकर कुछ गलत निर्णय लेते हैं, ले रहे हैं, आगे भी लेंगे, लेकिन इस चीज़ पर कंट्रोल यदि आपने नहीं किया तो उतना कुछ अचीव नहीं कर पाएंगे जितना आपके अंदर पोटेंशियल है। अपनी फैमिली के साथ आज जितना समय हो सकता है उतना व्यतीत कीजिएगा। थोड़ा अपनी लाइफ को डिसिप्लिन में लाने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। शाम के समय थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा आपके अंदर और वो थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, अच्छा दिन है आज। हो सकता है आपको लीडरशिप दिखाने का मौका मिले, हो सकता है कोई ऐसा कार्य आ जाए जो बाकी लोग करने से मना कर दें, और यदि आपके अंदर उस समय साहस रहा और आपने उस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाया तो आप काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। बिजनेस की बात करूं तो यहाँ पे दिन अच्छा दिख रहा है। आज कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो आपको अति उत्साहित कर देगा, एक अच्छी फीलिंग देगा अपने बिजनेस में। एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ बिजनेस है आपका तो और अच्छा दिन है। लव लाइफ पे चलते हैं जो लोग रिलेशनशिप में हैं। ऐसा लग रहा है कि एक स्टेगनेशन सा आ गया है, पैसे को लेकर बहुत बहस होती है। मुझे लग रहा है कि आप दोनों को एक छोटे से ब्रेक पर, छोटे से ट्रिप पर जाना चाहिए जिससे चीज़ें थोड़ी फ्रेशन अप हो जाएं। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो एक ही चीज़ कहूँगा कि नेगेटिव थॉट्स अपने आप उत्पन्न करते हैं, फिर उस पर ओवर थिंक करते हैं और फिर उसके कारण अपने वैवाहिक जीवन को परेशानी में डालते हैं। थोड़ा सा अपने नेगेटिव थॉट्स की जो आप अपने आप जो उत्पन्न करते हैं विदाउट एनी फैक्ट्स, उन पर थोड़ा काबू बाजिए, काबू पाने की कोशिश कीजिए। स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि <clears throat> एक अपना रास्ता ढूंढने की कोशिश कीजिए। कोई कैसे पढ़ता है, कोई किस तरह से पढ़ रहा है, उसकी तैयारी कैसे हो रही है, वो उसका अपना तरीका है। आपको एक अपना पाथ ढूंढना पड़ेगा यदि आप चाहते हैं कि आपको सक्सेस की प्राप्ति हो। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका सातवां स्थान अत्यंत बली है। बिजनेस करते हैं और पार्टनरशिप की तरफ जाना चाहते हैं, किसी नई पार्टनरशिप की तरफ, तो उसके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गणेश जी को किसी भी फल का भोग लगाना है, किसी भी घर में बनी मिठाई का भोग लगाना है, हलवा बना लीजिएगा, खीर बना लीजिएगा। और साथ ही में आपको ओम विनायकाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक है। मैं आपसे यही कहूँगा कि कोई अपॉर्चुनिटी यदि हाथ से निकल गई है, स्पेशली प्रोफेशनल लाइफ में, इवन पर्सनल लाइफ में, तो हो सकता है वो दोबारा आ जाए, तो हार मत मानिए। लेकिन मुझे ये लग रहा है कि आपके सक्सेस में कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं, कुछ ना कुछ रुकावटें आ रही हैं। सक्सेस मिलते मिलते ये समझ लीजिए कि 98% पे पहुंचते हैं तो कुछ रुकावट आ जाती है और इसके पीछे कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते कि आप आगे बढ़ें। थोड़ा सा ऐसे लोगों से सावधान रहिए और थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉशियस होके आगे बढ़िए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि सक्सेस प्राप्त होते होते आपको कई बार रह जाती है और शायद रिसेंटली ये ऐसा ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि मैं रोज़ ही ऑलमोस्ट डेली राशिफल बनाता हूँ, तो कभी-कभी जब रिपीटेटिव चीज़ें आती हैं तो ध्यान में रह जाती हैं। तो मुझे यही लग रहा है कि लियो के लिए ऐसा पिछले कुछ समय से हो रहा है कि वो सक्सेस के पास आते आते रुक जाते हैं।
कहीं ना कहीं से रुकावटें आ जाती हैं। थोड़ा सा बच के रहें, थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉशियस होकर आगे बढ़ें। थोड़ा सा दुखी फील करेंगे किसी चीज़ को लेकर। शायद किसी से कुछ एक्सपेक्टेशंस करके बैठे थे और वहाँ से वो पूरी नहीं हुई, फिर भी आपको आज हर काम में अथॉरिटी बना के रखनी पड़ेगी। अपने इस स्वभाव को अपने काम पर, अपने किसी चीज़ पर हावी मत होने दीजिएगा। दिन के मध्य भाग के बाद भाग्य का साथ आपको अवश्य मिलेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है, will power अच्छी रहेगी। किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करूं तो बहुत अच्छा दिन है। जो मेहनत कर रहे थे, जिस चीज़ में मेहनत कर रहे थे, उसमें सफलता आज मिलती हुई दिख रही है। लव लाइफ पे चलते हैं, किसी की ज़्यादा एडवाइस मत लीजिए। ऐसा लग रहा है किसी से बहुत एडवाइस लिए जा रहे हैं और वो आपकी रिलेशनशिप पर अच्छा तो बहुत दूर की बात, नेगेटिव इम्पैक्ट ही डाल रही है। जब रिलेशनशिप चलता है, स्टार्ट हो जाता है, उसके कुछ समय बाद केवल दो लोगों को ही उसमें मोस्टली इन्वॉल्व होना चाहिए, अनटिल अनलेस बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो किसी की ज़्यादा मत सुने, वरना रिलेशनशिप ज़्यादा लंबे समय तक नहीं खिंच पाएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यही कहूँगा कि कुछ नकारात्मकता यदि आ गई थी तो आज वो ठीक हो सकती है, लेकिन प्रयास आपको ही करने पड़ेंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन ज़्यादा अच्छा तो नहीं कहूँगा, क्योंकि रोमांस की तरफ और बाकी सब पढ़ाई को छोड़कर बाकी हर चीज़ की तरफ आज आपका ध्यान जाएगा, तो इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट तो पड़ेगा ही। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम, हड्डियों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करूं तो छठा स्थान आपका अत्यंत बली है। ये जो रुकावटें आ रही हैं, आज भी ऐसी कुछ रुकावटें आपको फेस करनी पड़ सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि गणेश जी को दुर्वा अर्पण कीजिए, लड्डुओं का भोग लगाइए और गणेश चालीसा का दो बार पाठ कीजिए। शुभ अंक है तीन, शुभ कलर है आपका ग्रे, भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आज छोटे छोटे पॉजिटिव चेंजेस आते हुए दिखेंगे आपको, ऑब्जर्व करेंगे आप, जो कि आपको सकारात्मक करेंगे, उत्साहित करेंगे। छोटे छोटे चेंजेस, मैं ये नहीं कह रहा कि अचानक से कुछ बदलाव आएगा, लेकिन छोटी छोटी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको बहुत खुश कर देंगी। और जिन लोगों के साथ बहुत कंफर्टेबल होते हैं उनके साथ आज ज़रूर बातचीत कीजिएगा, अपने प्रॉब्लम्स डिस्कस कीजिएगा, या लाइफ में क्या चल रहा है। कभी-कभी हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि अपनी लाइफ की चीज़ें डिस्कस करना, अपने चाहने वालों के साथ, अपने उन लोगों के साथ जो हमें प्यार करते हैं, रियल में प्यार करते हैं, उनके साथ आज वो चीज़ें आप डिस्कस करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। देखिए, एक एक होता है कि आप बिग पिक्चर को ध्यान में रख के आप आगे बढ़ते हैं कि हाँ दो साल में क्या हो सकता है या दो साल में मुझे क्या करना है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आप रिसेंटली वो चीज़ आपके मन से कहीं हट सी गई है कि दो साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हैं, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ों में इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि वो जो एक एम होता है उससे आपका ध्यान बहुत बार हट जाता है और यही आपके लिए प्रॉब्लमेटिक है। थोड़ा इस पर काम करना शुरू कर दीजिए। कभी भी अपना एम अपने दृष्टि से ओझल मत होने दीजिएगा।
नवामसा देख रहा हूँ, उसमें भी यही लग रहा है कि थोड़ा अपनी सोशल लाइफ बढ़ाइए, थोड़ा सा अपने आसपास के लोगों के साथ, आसपास का मतलब जो आपसे नज़दीक हैं, जैसा मैंने शुरू में कहा जिनके साथ आप बहुत कंफर्टेबल हैं। बहुत कम लोग होते हैं जिनके साथ हम एक्चुअल में कंफर्ट कंफर्टेबल होते हैं, जो हमारा रियल व्यक्तित्व होता है। एक होता है प्रोफेशनली, एक होता है सोशली, एक होता है जो हमारा रियल व्यक्तित्व होता है, वो उन्हीं साम उन्हीं लोगों के सामने निकलता है जिनके साथ हम बहुत कंफर्टेबल होते हैं। तो ऐसे लोगों के साथ आज बातचीत कीजिए, उनके साथ समय व्यतीत कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। कोई अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल गई थी, आज वो दोबारा वापस आपको प्राप्त हो सकती है। दिन अच्छा है। करियर पे चलते हैं जो लोग जॉब करते हैं। आज का दिन आपके लिए अच्छा है क्योंकि आप काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे। किसी क्रिएटिव फील्ड में यदि काम करते हैं तो आज का दिन अति उत्तम है। बिजनेस की बात करूं तो कुछ बड़ा करने वाले हैं, कुछ बड़ा करने जा रहे हैं आने वाले समय में, तो उसकी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। ऐसा लग रहा है कि आपको पता है कि हाँ भाई दो महीने बाद, डेढ़ महीने बाद वो चीज़ होनी है, लेकिन उसकी शुरुआत आपने, उसकी प्रिपरेशन अभी तक नहीं करी और बाद में जाकर ये चीज़ें डिले हो जाएंगी। तो प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए यदि कुछ बड़ा चेंज आप लाना चाह रहे हैं। लव लाइफ पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए दिन अच्छा है और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए तो आज का दिन अच्छा ही रहेगा ही। ये देखिए कि यदि आप सिंगल हैं तो उनसे कह रहा हूँ कि क्या कोई व्यक्ति है जो आपकी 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 केयर करता है, आप में इंटरेस्ट लेता है, लेकिन व्यक्त नहीं कर पा रहा अपनी भावनाओं को। हो सकता है वो आपके साथ रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहता हो, चाहती हो। थोड़ा सा इस चीज़ पर भी ध्यान दीजिएगा। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि थोड़ा फन एलिमेंट लाने की कोशिश कीजिए। चीज़ें बोरियत की तरफ जा रही हैं और जब चीज़ें बोरियत की तरफ जाती हैं तो फिर मन भटकता है, तो थोड़ा सा एंटरटेनमेंट, फन एलिमेंट, इन सब चीज़ों को इंक्लूड कीजिए। स्टूडेंट्स के लिए दिन ठीक ठाक है, अपनी वाणी पर कंट्रोल रखिएगा, इमेच्योर डिसीजन लेने से बचिएगा। सेहत की बात करूं तो लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। यदि आप, जैसा मैंने कहा कि क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा हो सकता है, कुछ बहुत ही अच्छा आप कर सकते हैं उस फील्ड में। उपाय यह है कि गणेश जी को दुर्वा अर्पण कीजिए, लड्डुओं का भोग लगाइए और हो सके तो यदि मंदिर जा सकते हैं तो गणेश जी पर चंदन का विलेपन कर कर वहाँ बैठकर गणेश जी की एक बार आरती कीजिए। शुभ अंक है आपका छः, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है 80%। लिब्रा यानी कि तुला की तरफ आर्ग्यूमेंट्स बहुत हो सकते हैं आज आपके। छोटी छोटी बातों पर मतभेद, मनभेद, आर्ग्यूमेंट्स दोनों ही होते हुए दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि कोई आपकी व्यक्तिगत ज़िंदगी में बहुत इंटरेस्ट ले रहा है और वो भी बहुत पॉजिटिवली नहीं, कोई आपके हर चीज़ को जानने की कोशिश कर रहा है और ये चीज़ शायद आपको पता नहीं चल रही। कोई व्यक्ति जानबूझकर या कुछ ज़्यादा ही आपके चीज़ों में इंटरेस्ट ले रहा है तो थोड़ा सा उनसे दूरियां बनाइए, थोड़ा सा उनको बता दीजिए कि भाई ये आपकी बाउंड्री है, इसको आपने क्रॉस नहीं करना, क्योंकि उनकी मंशा क्या है ये अभी शायद मुझे लग नहीं रहा कि कुछ अच्छी है। तो अपने पर्सनल स्पेस में किसी को ज़्यादा आने की इजाज़त मत दीजिए। ऐसा लग रहा है कि चीज़ें थोड़ी स्लो जा रही हैं आपके लिए, अब पर्सनल लाइफ में ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन डरिए मत, ऐसा ज़रूरी नहीं कि चीज़ें स्लो जाएं तो आपके लिए नकारात्मक है। हो सकता है कि कुछ अच्छा ही आपके लिए नियति ने सोच के रखा हो, इसलिए शायद चीज़ें थोड़ी सी इस समय पर्सनल लाइफ में स्लो जा रही हैं। ऐसा लग रहा है कि कहीं से धोखा मिला है आपको और वो चीज़ भी आपको थोड़ी थोड़ी देर में तंग करती है। एक सबकॉन्शियस माइंड में वही चीज़ चलती रहती है कि इस व्यक्ति ने ऐसा कर कैसे दिया। तो थोड़ा सा अपने इमोशंस पर आज कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। पैसों के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, पुरानी बातों पे ना जाएं कि उस समय मैंने ये कोर्स कर लिया होता, ये जॉब ज्वाइन कर ली होती, बाहर चला गया होता तो आज मैं कहीं और होता। ये चीज़ें आज आपको टेक ओवर कर सकती हैं, आपके इमोशंस को, आपके भाव को, आपके सोचने के तरीके को। थोड़ा सा इनसे दूर रहिएगा। बिजनेस पे चलते हैं। आज ज़्यादा शायद काम ना हो तो आज का दिन थोड़ा अपने बिजनेस के प्लानिंग पर देंगे तो अच्छा रहेगा। मार्केटिंग पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। आजकल जो लोग बिजनेस करते हैं उनको मार्केटिंग पे बहुत पैसा भी खर्च करना पड़ता है, समय भी, और जो लोग इसको नहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते वो पीछे रह जाते हैं। तो थोड़े अपने बिजनेस की मार्केटिंग पर फोकस कीजिएगा। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, अच्छा दिन है आज। आ, कुछ चीज़ें यदि नकारात्मक चल रही थी तो वो चीज़ें आज दूर हो सकती हैं। एक हैप्पीनेस की, की भावना, एक खुशी की भावना आपके रिलेशनशिप में आज ज़रूर दिख रही है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो आज का दिन ठीक है। अपने लाइफ पार्टनर को समझने का दिन है आज। हमें ऐसा लगता है कि हम उनको समझ चुके हैं, अपने लाइफ पार्टनर को समझ चुके हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं। व्यक्तिगत जीवन में चीज़ें चेंज होती हैं, व्यक्ति चेंज होता है, उसका स्वभाव चेंज होता है। तो थोड़ा सा हमेशा एक दूसरे को समझने की कोशिश करते रहनी चाहिए और आज का दिन भी वैसा ही है। स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि कुछ चीज़ है जो डिले हो रही है वो आज आप, आपको फ्रस्ट्रेट ज़रूर करेगी। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करूँ तो आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है। इमोशंस को अपने बाकी चीज़ों पर हावी मत होने दें, वरना प्रॉब्लम होगी। आपके लिए उपाय है गणेश जी को तीन घी के दिए अर्पण करें और दो बार गणेश जी की आरती करें। शुभ अंक है आपका सात, शुभ कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। थोड़ा सावधान रहिएगा, कुछ लोग हैं जो आपके जीवन में हैं, आपके और क्लोज आने की कोशिश कर रहे हैं, आपको प्रलोभन दे रहे हैं, आपको टेम्प्ट कर रहे हैं। पर्सनल लाइफ में ये चीज़ ज़्यादा दिख रही है, लेकिन वो आपके लिए बहुत अच्छे साबित नहीं होंगे आगे चलकर। कुछ लोग हैं जो आपसे ज़्यादा ही स्वीट हो रहे हैं, ज़्यादा ही आपकी अचानक से केयर करना शुरू कर रहे हैं, तो ये समझ लीजिएगा कि उनका कुछ ना कुछ एम है, कुछ ना कुछ उनके मन में लालच है, तभी वह ऐसा कर रहे हैं। और इन लोगों से थोड़ा सा बच के रहिएगा, थोड़ा कंफ्यूज रहेंगे आज ज़रूर आप। कुछ निर्णय यदि लेने हैं, आपके पास पाँच छः चॉइसेस हैं, उसमें से एक को चुनना आज आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। ऐसा लग रहा है कि कहीं पे आके रुक से गए हैं लाइफ में, और वो चीज़ भी आज आपको थोड़ी फ्रस्ट्रेट करेगी। अपने दोस्तों के साथ समय व्यतीत करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि या तो प्रोफेशनल लाइफ में या रिलेशनशिप में इतना इंडल्ज हो चुके हैं कि बाकी सब चीज़ों को थोड़ा सा भूल गए हैं। ओवर थिंक करेंगे आप, ज़्यादा सोचेंगे, इसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। <clears throat> Career पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं ठीक ठाक दिन है। यदि एजुकेशन संबंधित कुछ काम करते हैं दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करूं तो यहाँ पे भी सेम ही दिख रहा है, एजुकेशन संबंधित कुछ काम है आपका तो आज का दिन अच्छा जाएगा। लव लाइफ पे चलते हैं। आज अच्छा दिन नहीं है, थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही है, भाग्य का साथ भी नहीं मिलेगा, यानी कि अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो और बढ़ेगी, तो जितना धैर्य रखेंगे अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, एक कंटेंटमेंट की भावना, एक पूर्णता की भावना, एक सेटिस्फैक्शन की भावना रहेगी। स्टूडेंट्स से मैं यही कहूँगा कि बहुत वेट कर लेते हैं कुछ भी करने से पहले, सोचते रह जाते हैं और इसके इसके कारण कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी हाथ से गंवा बैठते हैं। सेहत की बात करूं तो गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दूसरा स्थान अत्यंत बली है, सॉरी आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है। जैसा मैंने शुरू में ही कहा था कि अपने दोस्तों के साथ जितना समय व्यतीत कर सकते हैं आज उतना कीजिएगा। उससे आपको एक दोस्त हो गए, आपके भाई बहन हो गए, कज़न्स हो गए, जिनके साथ आप थोड़ा ओपन अप हैं, उनके साथ टाइम स्पेंड ज़रूर कीजिएगा। उपाय आपके लिए यह है कि आपको गणेश जी को दुर्वार्पण करके उनको खीर का भोग लगाना है और गणेश जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका दो, शुभ कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है 65%। आप चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु की तरफ। दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, थोड़ा बच के रहेगा। कुछ लोग आपसे जलन की भावना रखते हैं, ये पर्सनल लाइफ में भी हो सकता है, प्रोफेशनल लाइफ में भी, और वो लोग आपके लिए कुछ नकारात्मक करने से भी पीछे नहीं हटेंगे। थोड़े रेस्टलेस रहेंगे आज आप, मन में बहुत कुछ चलेगा जो आपको परेशान ज़रूर करेगा। ऐसा लग रहा है कि किसी सिचुएशन से निकलना चाहते हैं लेकिन निकल नहीं पा रहे, और वो चीज़ आपको बहुत परेशान कर रही है। एक जगह से एक तरह से उस चीज़ में थम के रह गए हैं, बंद के रह गए हैं, किसी सिचुएशन में एकदम अपने आप को बंधा हुआ महसूस करेंगे। मुझे ये लगता है कि आपको एक मोमेंटम चाहिए लाइफ में, तभी आप थोड़ा आगे बढ़ पाएंगे।
दिन के मध्य भाग के बाद आज आपका भाग्य प्रबल रहेगा, कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त दिन के मध्य भाग के बाद हो सकता है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा है, थोड़े एम्बिशियस रहेंगे जो कि अच्छा भी है, लेकिन क्या होता है जब ज़्यादा ही एम्बिशियस हो जाते हैं तो कुछ हम गलत भी कर सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ओवर एम्बिशियस मत होइएगा। बिजनेस की बात करूँ तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा बिजनेस में, कुछ ना कुछ बहुत सकारात्मक अपने बिजनेस में आप आज हासिल कर पाएंगे। अच्छा दिन है बिजनेस के लिए। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा अपने पार्टनर के साथ सोशल बनिए, मतलब कि दोनों एज अ कपल किसी सोशल इवेंट में जाया कीजिए, या थोड़ा अपनी एज अ कपल अपनी सोशल लाइफ को इम्प्रूव कीजिए, क्योंकि एक दूसरे के साथ बहुत समय व्यतीत करते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर झगड़ते हैं। इसके कारण यही है कि सोशल आप लोग थोड़ा कम हो गए हैं, इस चीज़ पर ध्यान दीजिए। वैवाहिक जीवन के हिसाब से प्रेजेंट चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान लगाइए, ना ही ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोचना है आज, ना ही ज़्यादा पास्ट के बारे में। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि आज आपके कुछ लोगों से वाद विवाद हो सकते हैं, इस चीज़ को थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करूं तो दूसरा स्थान अत्यंत बली है, थोड़ा खर्चे आज कंट्रोल कीजिएगा। आपके लिए उपाय है गणेश जी को दुर्वा अर्पण करके उनकी एक बार आरती कीजिए और गणेश जी को खीर का भोग लगाइए। शुभ अंक है आपका 9, शुभ कलर है आपका केसरी, भाग्य प्रतिशत है 70%। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। थोड़े ऑब्स्टेकल्स आज फेस करेंगे, कई लोगों से आपके मतभेद हो सकते हैं, रुकावटें आएंगी, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों के अंदर से ही आपको कुछ अच्छी चीज़ की भी प्राप्ति हो सकती है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। तो विपरीत परिस्थितियों से भी आज आपके लिए कुछ अच्छा हो सकता है। आ, कुछ लोग हैं जो आपके साथ धोखा करने को रेडी बैठे हैं और करते भी हैं, और शायद आप उनको समझ नहीं पाते या समझते हुए भी आप उनको थोड़ा इग्नोर कर देते हैं। इन लोगों से बच के रहिए। कुछ ऐसा चल रहा था आपकी लाइफ में जो आपको बहुत परेशान कर रहा था, उस चीज़ का आज अंत हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको थोड़े प्रयत्न ज़रूर करने पड़ेंगे। दिन के मध्य भाग के बाद का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। <clears throat> आ, कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज़, कुछ इमोशनल पॉजिटिव न्यूज़ आपको प्राप्त हो सकती है। आपको आज पूरे दिन अपनी विल पावर बना के रखनी है। जैसा मैंने शुरू में कहा, कुछ चीज़ें आपके विपरीत जा सकती हैं शुरू शुरू में, लेकिन उसके उस उन विपरीत परिस्थितियों से भी अपने लिए कुछ अच्छा हासिल कर सकते हैं। वो तभी करेंगे जब will power strong होगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है, टीम वर्क का दिन है। कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें एज अ टीम काम करना होता है, दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करूं तो अपने बिजनेस के सीक्रेट्स किसी के साथ शेयर मत कीजिए। हर बिजनेस का एक ट्रेड सीक्रेट होता है, उसको शेयर मत कीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं। लव लाइफ के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। आज भाग्य का साथ मिलेगा। यदि कुछ प्रॉब्लम आ रही थी उनको दूर करने के लिए भाग्य आपको आज भाग्य का साथ आपको अवश्य मिलेगा। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो भी आज का दिन अच्छा है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो एक ही चीज़ कहूँगा कि आज एक दूसरे के साथ समय व्यतीत करना है, लेकिन कैसा समय व्यतीत करना है, अपने फ़ोन स्विच ऑफ करके या कहीं दूर रख के, सोशल मीडिया से दूर, बिना किसी टेक्नोलॉजी के एक दूसरे से बात करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाएगा। स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि चीज़ें थोड़ी स्लो आपके लिए आज हो सकती हैं, लेकिन आपको धैर्य नहीं खोना। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है। आपसे मैं यही कहूँगा कि छोटी-छोटी चीज़ों पर रिएक्ट आज मत कीजिएगा। उपाय है आपको गणेश जी को एक घी का दिया अर्पण करना है और गणेश जी के कोई भी 108 नाम एक बार सुनने हैं। शुभ अंक है आपका 5, शुभ कलर है आपका ग्रे, भाग्य प्रतिशत है 70%। अब चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। कुछ लीगल ट्रबल में फंसे हुए हैं तो चीज़ें थोड़ी परेशान करेंगी। और दूसरों से जब बात करेंगे तो थोड़े टैक्टफुल रहिएगा, वरना कुछ डिस्प्यूट्स, कुछ आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। आर्ग्यूमेंट्स को आज अवॉइड करना है। साथ ही मैं आपसे एक चीज़ कहूँगा कि जो लोग आपको थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट करते हैं, आपको हर्ट करते हैं, उनसे आज पूरी तरह से दूर होने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि वो लोग आज भी आपको थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सोशल बनिए, अपनी नॉलेज को और इम्प्रूव कीजिए। ये चीज़ें आगे चलकर आपको मदद करेंगी, ना ही वो नकारात्मक लोग जो आपको नीचे ही हमेशा धकेलने की कोशिश करते हैं। अपने व्यवहार में जितनी आज सौम्यता रखेंगे, अपनी वाणी में आज जितनी सौम्यता रखेंगे, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। और थोड़ी प्रैक्टिकल अप्रोच भी आपको अपनी लाइफ में लानी पड़ेगी। दिन के मध्य भाग के बाद का समय थोड़ा मुश्किल है आपके लिए, क्योंकि थोड़ी चीज़ें अनिश्चित हो जाएंगी। एक अनस्टेबिलिटी आपकी लाइफ में आज देखने को आपको मिलेगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है, अथॉरिटी रहेगी आपकी, आ, लेकिन ज़्यादा एग्रेसिव मत हो जाइएगा। बिजनेस की बात करूं तो कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं अपने बिजनेस में तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से <clears throat> आर्ग्यूमेंट्स होंगे आज, जैसे मैंने शुरू में कहा तो वो चीज़ लव लाइफ में भी देखने को मिलेंगी। और लेकिन ऐसा लग रहा है कि आर्ग्यूमेंट्स कुछ बेटरमेंट के लिए होंगे, क्योंकि मन में कुछ बात होगी दोनों के ही, उस पर फिर आर्ग्यूमेंट्स होंगे और फिर शायद एक क्लैरिटी भी आ जाए। कभी-कभी आर्ग्यूमेंट्स भी अच्छे हो जाते हैं। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ पे ठीक दिख रहा है सब कुछ। मुझे लग रहा है कि कुछ चेंज आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने दोनों के बीच में और वो चेंज आज आ सकता है। स्टूडेंट्स से मैं यही कहूँगा कि थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कोई नेक्स्ट स्टेप लेना चाह रहे हैं बड़ा, थोड़ा सा भी वेट कर लीजिए। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन तंग करेगा कोई। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान अत्यंत बली है, खर्चे बढ़ेंगे, खर्चों पर कंट्रोल कीजिएगा आज। उपाय है गणेश जी को दुर्वा अर्पण करके खीर का भोग लगाइएगा और ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कीजिएगा। शुभ अंक है आपका तीन, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है 70%। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आज का दिन अच्छा है। एक चीज़ कहूँगा कि थोड़ा फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा समय व्यतीत कीजिए, थोड़ा सा सोशल और बनिए, कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। अपनी फैमिली को टाइम ज़रूर दीजिएगा। कई ऐसी चीज़ें हैं जो आपका टाइम वेस्ट करती हैं और उन चीज़ों को जानने की कोशिश कीजिए, उन चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। साथ ही मैं एक चीज़ कहूँगा, थोड़ा अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पर काम कीजिए। अपने कम्युनिकेशन स्किल्स और बेटर करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि आपकी कम्युनिकेशन लोग समझ नहीं पाते कुछ लोग, तो जितनी उसमें स्पष्टता लाएंगे उतना अच्छा रहेगा। और थोड़ा व्यंग्यात्मक भी कम बनिए। ऐसा लगता है कि व्यंग बहुत, जिसको इंग्लिश में सरकैज़्म बोलते हैं, वो आपकी वाणी में ज़्यादा रहता है और उसके कारण अपने दुश्मन अपने आप बना लेते हैं। दिन के मध्य भाग के बाद थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा, उस पर कंट्रोल कीजिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है, स्पेशली यदि गवर्नमेंट संबंधित काम है आपका तो दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करूं तो <clears throat> आज थोड़ी सी अनिश्चितता ज़रूर रहेगी बिजनेस में, क्योंकि चीज़ें थोड़ी अलग होंगी जो आपने एक्सपेक्ट करी थी। नेगेटिव नहीं कह रहा, लेकिन थोड़ी सी अलग होंगी जिनको थोड़ा हैंडल करने में प्रॉब्लम होगी। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज का दिन ठीक है। यदि मनी मैटर्स पर, मनी मैनेजमेंट पर कुछ बात करनी है आपको अपने पार्टनर से, तो उसके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि आप चाहते हैं कि आपके लाइफ पार्टनर आपसे ढंग से बर्ताव करें तो पहले अपने बर्ताव को देखिए। आप खुद उनसे अगर गलत तरह से बात करते हैं तो आप उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो आपसे अच्छी तरह से बात करेंगे। इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन है, लेकिन एक ही चीज़ कहूँगा कि गैर ज़रूरती चीज़ों को अपने लाइफ से दूर करिए। लोगों को और चीज़ों को, चीज़ें भी हो सकती हैं, लोग भी हो सकते हैं। कई लोग भी ऐसे होते हैं जो हमारा सिर्फ टाइम वेस्ट ही करते हैं, उन लोगों को दूर कीजिए। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है। कुछ इच्छा थी आपकी यदि, तो आज वो पूर्ण होती हुई दिख रही है। शुभ अंक है आपका आठ, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। उपाय यह है आपके लिए कि आपको गणेश जी का ध्यान करते हुए उनको दुर्वा अर्पण करनी है और उनको पंचामृत का भोग लगाना है। तो ये था 11 मई 2022 का राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।